हलो असा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होगे और स्वास्त होगे शुरुवात करते हैं आज की वीडियो के आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले है एक्सरसाइज 11.3 का कुछ कोशन्स बाकी रहे गये थे यदि आपने एक्सरसाइज 11.3 या 11.12 नहीं देखा है और कंसेप्ट वीडियो नहीं देखा है तो जरूर्ट सबसे पहले उन वीडियो को जाके देखे उसके बाद इसको आप देख सकते हैं ओके तो यहां पर एक एक डाटा को लिखते चलता हूँ सॉलूशन में ठीक है चल तो सबसे पहले क्या खरीती है ओल खरीती है कितने में 23.50 पैसे ठीक है यह हो गया उसके बाद सॉप फोर 8 एट रुपीज एंड 15 पैसा राइट फिर क्या खरीती है सॉप खरीती है यहां पर लिख रहा हूँ सॉप यानि कि साबुन खरीती है कितने में 8 रुपीज तो देखो यह 3 के नीचे में 8 लिख रहा हूँ 8 डेसिमल और 15 15 पैसे आपको क्या करना है कि डेसिमल से डेसिमल को मैच कराना है और डेसिमल के इधर में जो नंबर है उसी को ठीक नीचे लिखना है और डेसिमल को उधर में जो नंबर है ठीक नंबर नंबर के नीचे लिखना है अगे बोल रहा है कि powder खरीती है powder for RS 12 and 39 पैसे तो यहाँ पिलिक रहा हूँ powder कितने में खरीती है जी powder खरीती है आपका 12 1 to 12 तो देखो यह 2 के ठीक नीचे 1 और 2 यहाँ और decimal 39 पैसे 3 और 9 39 पैसे तो देखो यहाँ पे 3 है 8 है 2 है और यहाँ पे 2 है यहाँ पे कुछ नहीं है तो यहाँ पे अपने मन से 0 माल नेंगे family complete हो जाएगी इसकी भी अब चलो यहाँ पे 059 यह सब को क्या करना पड़ेगा plus कह रहा है कि how much was the bill for कह रहा है कि जब यह सब चीज खरीती है तो कितने का bill होगा तो क्या करना पड़ेगा oil खरी दी, साबून खरी दी, powder खरी दी तो आपको क्या करना पड़ेगा सब इट बिल को सभी पैसे को जो खर्च हुआ आपको add कर देना है उसके बाद पता चल जाएगा तो 059 तो कितना हो जाएगा 9 प्लस 5 कितना होगा 14, 14 का 4 carry 1 तो 1 यहाँ चला गया यह carry 1 यहाँ आ गया clear है ठीक है अब चलो 5 प्लस 1, 6 6 प्लस 1, 7 7 प्लस 3, 7 प्लस 3, 10 10 का 0 carry फिर से यहाँ 1 हो गया यह रहा clear है अब पैसा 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 है तो यहाँ पैसा P लिख दो और decimal, decimal, decimal है तो यहाँ decimal डाल दो clear है अब यह carry यहाँ पे है तो जो जो 3 प्लस 1 कितना? 4 4 प्लस 8 12, 12 प्लस 2 कितना? 14 14 का 4 carry फिर से 1 clear है? यह carry 1 यहाँ चला गया तो 2 प्लस 1, 3 3 प्लस 0, 3 3 प्लस 1, 4 तो यानि कि 44.04 पैसे यानि कि 44 रुपे यहाँ पे लिखूंगा RS 44 44 and and 04 पैसे clear है? यही क्या होगे? हमारा answer होगे तो कितना बिल बना? टोटल बिल यहाँ पे लिख देता हूँ टोटल बिल इक्वल टू यह रहा clear है? तो यह था problem number 5 clear है? अब हम लोग move कर रहे है problem number 6 की और हाँ screen insert जरूर ले ले लेना आप लोग तो यह रहे है आपके पास में problem number 6 dear student आप यहाँ पे देख सकते हो कि problem number 6 हम लोग ने note down कर लिया है तो यहाँ पे देखो Simran नाम की लड़की है usually pays मतलब कि क्या करती है कि pay करती है pay मतलब होता है कि कोई bill आता है तो उसको या फिर कोई पैसा देना तो उसको pay बोलते है usually pay समानेता वो pay करती है RS 472.5 रूपी इतना रूपे पे करती है बिजली bill the electricity bill of the house मतलब घर का जो बिजली बिल आता है वो 472.5 रूपी ये pay करती है समानेता अब कहा रहा है कि एक यूनिट यानि कि पर यूनिट RS 3.50 is charged for electricity तो कहा रहा है कि एक यूनिट देखो टोटल पैसा इतना इसने मतलब pay किया है यानि कि एक महिने में बिजली भी आया होगा ठीक है लेकिन ये कहा रहा है ये sentence कहा रहा है कि एक यूनिट का जो चार्ज है electricity का बिजली का एक यूनिट का चार्ज वो है साढ़े 3 रूपे 3 रूपी 50 पैसे clear है तो how much unit does she use in her house तो कहा रहा है कि आप मुझे ये बताओ कि उसने अपने घर में कितना unit बिजली जलाया ताकि तब जाके 472.5 रूपीज का बिजली बिलाया तो इस तरह के question को बनाने के लिए आपका approach क्या होना चाहिए किस तरह से mind होना चाहिए किस तरह से strategy आपकी होनी चाहिए ये चाहिए total total कितना पैसा की है तो यहाँ पे लिख देता हूँ total pay money total pay money is called to 472.5 clear है ओके ठीक है अब देखो ये 5 के यहाँ पे कुछ नहीं है तो हम लोग 0 माल लेंगे क्या माल लेंगे 0 या फिर चलो कोई दिकर नहीं ऐसे रहें जैसे डाटा है वैसे के वैसे रहें clear है अब कहा रहा है कि एक यूनिट पे यहाँ पे लिख रहा हूँ कि per unit per unit electricity electricity charged equal to 3.50 clear है 3.50 पैसे एक यूनिट का चार्ज है तो क्या करने वाले हम लोग कि इस टोटल पैसे को हम लोग divide दे देंगे किसे 3.50 से सर्फ कहना का चाहते हो यह कुछ 472.5 divide by 3.50 इस से divide दे देंगे clear है तो आपको सिखा चुका हूँ कि divide कैसे देते हैं हम लोग clear है तो देखो फटा फट हम लोग देख लेते हैं तो 472 और 20 decimal हाटा के लिखेंगे हम लोग clear तो क्या हो जाएगा यह 5 और नीचे में क्या आजाएगा decimal के लिए 1 और यह 0 और divide का क्या हो जाएगा multiply sorry अभी divide ही रहन देते हैं ठीक है divide उसके बाद क्या हो जाएगा 3.50 और by नीचे में यह decimal के लिए 1 और decimal के इदर में 2 है 2 digit है तो 2 0 clear है अगर आप यह समझ में नहीं आएगा तो आप video number 1 से देखो 1, 2, 3, 4 तो यह concept समझ में आएगा आपको पूरा कि यह चीज़ कैसे हो रहा है देखो इसमें मैंने क्या कि एक decimal हटा के उपर को लिख दिया और decimal के लिए 1 लिखा और decimal के इदर में 1 digit है एक number है तो इसको लिए 0 यहाँ पे 350 decimal हटा के लिख जिया 350 और decimal के लिए 1 और 2 ठोट डिजिट है 1 और 2 तो 2 ठोट 0 हो गया clear है अब क्या करते थे इदर वाला जेओ का तेओ लिख दे थे 4725 by 10 और multiply यह sign multiply और यह उपर चला जाता था यह होता था 100 by 350 यह ऐसे हो गया clear है तो देखो 1 0 से यह 1 0 खतम हो गया फिर यह 1 0 से फिर यह 1 0 खतम हो गया clear है तो अब यह क्या बचा 4725 multiply यह उपर में यहां बता दे रहा हूँ ठीक है क्या बचा 4725 by क्या बचा 35 नीचे में क्या बचा 35 देखो ध्यान से 4725 इधर में तो कुछ नहीं बचा क्योंकि 0 0 खतम हो गया यहां भी कुछ नहीं बचा यहां भी क्यों 35 बचा यह 0 खतम हो गया नीचे में 35 बचा यह सब काटते आपको आना चाहिए ठीक है अब चलो 5 के table से यह जा रहा है तो कितने 5, 7 जा clear है और यह कितने जा में जाएगा 5 से 4, 7, 2, 5 को divide कर लो clear है तो 5 9 जा 45 अब तो 7 में से 5 गया कितना होगा 2 और यह 2 को नीचे लेके आओ और यह 4 में से 4 होगया तो यह जिरो होगया क्रॉस होगया अब 5, 4, 4 20 clear है 2 में से 0 जाएगा तो 2 फिर यह क्रॉस 2 में से 2 गया तो क्रॉस 0 होगया अब यह 5 को नीचे लेके आओ तो देखो 5, 5 जा कितना 25 cancel यानि कि 9, 45 में चला जाएगा कितने में 9, 45 में चला गया clear है यह मैं मिटा दे रहा हूँ अब अब फिर से देखेंगे क्या 7 के टेबल से यह जा रहा है क्या 7 के टेबल से 9, 4, 5 को divide करो clear है तो 7, 1 जा 7 9 में से 7 गया 2 और यह 4 नीचे आया clear है तो 7 बन जा 7, 7, 2 जा 14 7, 3 जा 21, 7, 4 जा 28 तो 3 जा में लगेगा 21 ठीक है तो 4 में से 1 गया 3 और 2 में से 2 गया तो 0 कुछ नहीं अब यह 5 को नीचे लेके आओ clear है तो 7, 5 जा 7, 5 जा 35 cancel हो गया तो देखो यह 7, 1 जा में गया और 7 कितने जा में 135 जा में गया इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह होता है कि 135 right 135 रूपीज जो है उसका बिजली बिल है sorry यानि कि not बिजली बिल 135 इसका मतलब इतना यूनिट यह पूछ रहा था था न कि how many units does she use in house तो कितना यूनिट उसने यूज किया उसने 135 यूनिट उसने यूज किया clear है तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग की units used equal to 135 135 यह क्या हो जाएगा answer 135 यूनिट उसने क्या किया यूज किया बिजली बिलताब जाके 472.5 रूपीज clear है तो dear student यह था problem number 6 screenshot जरूर ले लेना इसका और अब हम लोग मूप करना है problem number 7 की ओर dear student आप यहाँ आपे देख सकते हो कि problem number 7 और 8 दोनों को मैंने note down कर लिया है इसी दोनों portion के साथ यह chapter यह lesson पूरा समाप्त हो जाएगा फटा फट से problem number 7 को समझते है और एक चीज और मैं आप से यह कह दू कि जैसे मानिये कि यह video लंबा होता है तो मैं यह सोच के पढ़ाता हूँ कि class 7 के student को पढ़ा रहा हूँ और यह चीज यह भी चीज एक बार clear करता हूँ कि जैसे मानिये कि आप जब answer देखते होंगे तो आपको लगता होगा कि मतलब मेरा answer गलत है आप book का answer कुछ अलग ही है मतलब जो answer है उसमें difference हा जाता है तो book को मैं सक्यकीन मानिये इतना मतलब गंदे तरीके से answer दिया गया है मतलब कुछ भी लिख दिया गया है कुछ भी print किया गया है तो book का तो answer आप मानना ही मत ठीक है तो चलो यहाँ पर देखो जड़ा clear है फटाफट से बहुत ज़्यादा mistake है book में solution पर आप यहाँ आते है question समझ लेते हैं क्या गह रहा है कि रहीम पेज फिर से रहीम किसी चीज के लिए पैसा दिया right RS 2075 रुपे दिया as house rent per month एक महीने का जो rent है 2075 रुपे क्या किया पैसा दिया जैसे वो किराये पे रह रहा होगा तो एक महीने जैसे ही बिता तो उसने क्या किया 2075 रुपे दे दिया okay how much will he pay in two and half year कह रहा है कि दो साल छे महीने ये कह रहा है कि two and half year का मतलब क्या होता है पूरा पूरा दो साल और उसके बाद छे महीना और यानि कि total कितना महीना दो साल छे महीना इसका मतलब देखो तो कह रहा है कि कितना pay करेगा वो दो सल छे महीने रहेगा तो तो यहाँ पर देखो यहाँ पर लिख देता हूँ one month solution पर आते हैं one month rent equal to 2075 rupees ठीक है इतना है अब आगे कह रहा है कि how much will he pay in two and half in two and half तो कह रहा है कि यहाँ पर लिखेंगे कि two and half मतलब क्या हो गया two and half year means two and half year means क्या हो गया दो साल दो साल और छे महीने clear है अच्छा दो साल यानि कि कितना हो गया दो साल यानि कि कितना 12 दून एक साल में कितने होते हैं 12 महीने यानि कि 2 साल में कितने 24 महीने यानि कि 2 multiply 12 clear है plus 6 क्योंकि यह 6 महीना को जोड़ देना पड़ेगा तो 12 दून 24 महीने अपलस ये 6 महीना, तो कितना हो गया, 24 और 6, कितना हो गया, 30, 30 मन्त, यानि कि 30 महीने वो क्या कहा, 30 महीने तक वो उसके घर में रहा होगा, तो 30 महीने का बोल रहा है कि, how much will he pay, वो कितना pay करेगा, clear है, तो ऐसे तो 30 महीने, ये 2 year 6 मन्त का मतलब समझ गया, ये 1 साल में 12 महीना तो 12 into 2, 2 साल रहा है, इसलिए कितना हो गया, 24, ये 6 महीना और जोर दिया, तो 24 चे 30 महीना, टोटल महीना, ये 2 and half year का मतलब क्या हो गया, 30 महीना, clear है, अब 30 महीना, यानि कि कितना पैसा देगा, तो यहाँ पे लिग देते हैं, कि he pay, he pay, total, total money, total money equal to क्या करना पड़ेगा, 30 multiply, 30 से multiply करना पड़ेगा, 2075 से, 2075, clear है, ठीक, तो देखो, 30 से 2075 को multiply करो, 2075 multiply 30, clear है, तो 0000, clear है, ये 0 से करोगे, तो 0, ये प्लेस खाली छोड़ करके, 53 जा 15 का 5, carry 1, 73 जा 21 plus 1, 22, carry 2, clear है, 30 जा 0, तो ये 2 हो जाएगा, यहाँ भी, ओके, अब 3, 2, 6, clear है, तो ये रहा 0, ये 5, और ये 2, और ये 2, और ये 6, यानि कि 6, 2, 2, 5, 0, कितना देगा वो, 6, 2, 2, 5, 0, रूपीज, यानि कि 62,252 रूपीज देगा ये, 62,000 ये कॉमा दे दिया हूँ यहाँ पे, उसके बाद, 3 डिजिट के बाद, यानि कि 62,250 रूपी वो, पूरे 30 महिने का, ये ही आपका क्या हो गया, ये ही आपका क्या हो गया, आंसर हो गया, बंधू, ओके, ठीक है, चलो, अब अगला कोशन देखते हैं, फटा-फट से, फटा-फट से, क्या कह रहा है, find in cubic meter, cubic meter मतलब होता है कि, meter का cube, यानि कि, meter को 3 बार multiply करना है, यानि क कोई भी, m multiply, m multiply, m, clear है, अब इसके साथ में अगर कोई number रहेगा, जैसे 2 meter, 3 meter, 4 meter, यानि कि, 3 बार multiply, ठीक है, इतना का समझ में आया, तो कह रहा है कि, find the cubic meter, the air content, the air content in a room of length, कह रहा है कि, cubic meter मुझे बताओ कि, क्या होगा, जो, मतलब, room में, जो room content, एक room जिसमें हवा रहता ह है, ठीक है, air content in room, ठीक है, clear, जिस room में हवा रहता है, उसके cubic meter, बताओ कि, कितना होगा, जैसे अभी एक room है, इस room में, मतलब, कुछ नहीं है, तो हवा है, तो कह रहा है कि, इस room में, मुझे बताओ कि, कि, कितना cubic meter हवा होगा, clear है, अब room का length, देखो, room का क्या क्या दिया है आपका length दिया है, breath दिया है, और height दिया है, clear है, तो देखो, शुरू में नाम किसका आया है, length का, तो length कौन है, ये है, शुरू में ये है, फिर कौन है, breath, breath है, तो ये breath है, ठीक है, फिर last में कौन है, height, तो ये height है, याद रखनो, देखो, इस सब पहचानने का तरीका है, श तो कैसे निकलेगा हम लोग को यहाँ पर solution इसका यही है कि air content in room यहाँ पर लिख देता हूँ air content in room equal to क्या होगा length length multiply breath multiply height height clear है तो length कितना है length कितना है 5.5 यह रहा 5.5 meter multiply फिर कितना है 4.6 meter multiply 3.2 meter हो गया तो 5.5 meter 4.6 meter और 3.2 meter इसका मतलब क्या हो गया यह तीनों आपस में multiply होंगे तो यह कैसे पहले तो इसका break करना पड़ेगा हाना तो पहले decimal हटा के लिखो तो क्या हो जाए 55 ऐसे हो जागा 55 by decimal के लिए 1 और यह एक डिजिट है तो 0 यहनि कि 55 by 10 meter multiply इसको क्या लिखोगे 46 by 10 meter multiply उसी तरह से इसको क्या लिखोगे 32 by 10 meter सर यह कैसे लिख दे रहा हूँ तो देखो अभी decimal हटा करके समझो जरा बात को जो कह रहा हूँ decimal हटा के मैंने इसको लिख दिया और decimal के लिए 1 और decimal के इदर में एक ठोड डिजिट है इसलिए 0 यहां भी decimal हटा के लिख दिया मैंने 46 होगा उसको डिजिमल के लिए 1 और फिर एक ही डिजिट है तो इसलिए एक 0 यहां भी वही concept of log किया क्लियर है तो उपर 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 multiply होगा 55 46 और 32 यह आपस में तो इस problem को मैं यहां पर deal कर देता हूँ यह box में क्लियर है ठीक है चलो त 55 multiply देखो उपर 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 multiply कर देता हूँ 55 multiply 46 multiply 32 by क्या होगा 10 multiply 10 multiply 10 नीचे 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 दिनोमिनेटर नोमिनेटर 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 तो कर दिया उपर में अब दिनोमिनेटर में यानि कि 10 multiply 10 multiply 10 हो गया अब चलो यह तीनो को multiply कर लो सर आप काट क्यों नहीं रहो मै इसलिए नहीं काट रहा हूँ, इसलिए मैं simplify नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बाद में जब मैं इसके उपर में decimal चढ़ाऊंगा, तो as it is आएगा, clear है, ठीक है, अभी काटूंगा, तो भी से वैसे ही आएगा, और नहीं काटूंगा, तो भी से वैसे ही आएगा, तो मुझे आसा 45, 30, carry कितना हो जाएगा, 3, फिर 65, 30, 30, plus 3, 33, clear है, again 45, 20, फिर 45, 20, plus 2, 22, clear है, यह 0, यह 3, यह 3, यह 3, प्लस 2, 5, और यह 2, यानि कि 2530, कितना हो गया, 2530, ठीक है, किसको, अभी 54, 55 और 46 इसको किया हूँ, इसको और इसको, तब जाके यह आया, 2530, अब यह 2530 को मुझे मल्टिप्लाई करना होगा, किसे 32 से, यह रहा 32 से, हैना, ठीक है, समझना है, देखो, इन दोनों का, इसका और इसका मल्टिप्लाई होके, यह आया, 2530, अब इसमें हमें मल्टिप्लाई करना होगा, यह 32 को करना पढ़ींगा, हैना, चलो, तो 0 और 2 को करो तो कितना हो जाएगा 0, 3, 2, 6, 5, 2, 10, carry 1, 2, 2, 4, 4, plus 1, 5, ओके, अब यहां पर क्रॉस, 3, 0, 0, 3, 3, 9, 5, 3, 15, carry 1, ठीक है, अब 3, 2, 6, right, एक बार फिर से कर लेता हूँ, मैं, 0, 3, 2, 6, 5, 2, 10, 2, 4, plus 1, 5, ओके, 0, 3, 3, 9, 5, 3, 15, carry 1, 3, 2, 6, plus 1, 7, कि लिए आप सबको add कर देता हूँ, तो add करने से क्या आएगा, यहां पर आएगा, 0, यह 0, 6, plus 0, तो 6, और 0, plus 9, तो 9, 5, plus 5, तो कितना होगा, 10, carry 1, 7, plus 1, तो 8, यानि कि यह आएगा, 80960, तो मैं आप पहली कर दे रहा हूँ, 80960, और नीचे में 10, multiply, 10, multiply, 10, तो कितना होगा, 1000 हो जाएगा, अब देखो, 10, 0, चला गए, 10, 0, से 10, खतम हो किया, उसके बाद अब क्या करना है, हमें क्या करना है, इसा कुछ रहे गया, तो इधर से मुझे क्या करना है, दो ठो जिरो बचाना नीचे में, तो दो डिजिट इधर से हम लोगो क्या करना है, डाल देना है decimal, तो देखो, 6, 9, अब उसके बाद decimal डल जाएगा, तो 80, 9, 6, यह क्या हो जाएगा, answer, clear है, तो मैं यह सब को मिटा रहा हूं, clear, क्योंकि यह सब मैंने multiply किया था, यह सब rough का काम है, clear है, तो यह complete आपका क्या हो गया, यह complete आपका answer हो गया, तो dear student, यहाँ पे आपने देखा कि किस तरीके से problem number 7 और problem number 8 को मैंने बनाया है और इसी के साथ, इसी question के साथ, क्या हो गया आपका happy ending हो गया क्या हो गया यहाँ पे, happy ending है, प्यारा सा smile के साथ, clear है, yes तो dear student, यदि आपने जरा सा भी कुछ सीखा है, right तो एक thumbs up और एक प्यारा सा comment और अपने दोस्तों के बीच में share और अगर आप teacher work के हैं, तो आपने जो student हैं, उनके बीच में share करिए तो मिलते हैं हम अगले next studio में एक नए उरजा, एक नए energy के साथ और एक नए chapter के भी साथ, so bye bye and take care